असलालेकूम फ्रेंड्स आइम डॉक्टर नाजिया वेलकम बैक तो मैं चैनल तो हैपी विंटर्स एवरिवन तो विंटर्स हर जगा स्टार्ट हो चुके हैं तो अब यह होता है जो पेशेंट हमाई पास आ रहे हैं दवा लेने वो इस तरह के परिशानी इस तरह की तक्लीफ में कयाने जाया बढ़त चैनल फो में तक्लीफ के आज मैं आज मैं बात करूंगी कि जिसका नाम है । ने जॉइंट पेन यानी की गुटनों का दर्द तो गुटनों का दर्द जो है। ने सींजन वेंटर ने ज्ग्वारे करें ज्याह मैं चैनल उनक्स, और भीन टेर्द हमाई पुड़े बॉडी नी जॉइंट कर भी करता, हमाई पुड़े बॉडी गोड़ेट कर एक हमा दो वहहाँ सब्सक्राट में क्या गोर्ली में चलने में प्राब्लमों है कि उर्षप प्राइठा कर चलने में जॉइन्ट का यूज होगा आपको चलना पिरना होगा हर जगा तो इस वज़े से लोग परेशान रहते हैं और आजकल यह की हर एज में देखा जा रहा है कोई जरूरी नहीं है कि ओल्ड एज होने के बाद ही आपको नी जॉइन्ट पेन होगा हर एज के परसंज में नी आज़ेंट का नाम है फीमर, टिब्या, फीबूला और पाडेला यहां पे वहां पे स्वेलिंग आ जाती है इंफ्लमेशन इतना जादा हो जाता है कि हमको चलने भिरने में यानि मोशन में जब जॉइन्ट मूव हो रहा है तो तकलीफ होती है है लुब्रिकेशन जो होता है क्या हुआ कब दोने पर पर अब करते हैं तो प्रश्ण को बहुत जादा पंड़ता आप इतनी जादा तकलीफ हो जाती है कि आपको पेंकिलर्स लेने पड़ जाते हैं तरह अप्सान कि इस हद तक पहुआ है ना उससे पहले आप राद धो मैं आपसे पहले डिसकस करती हूं उसके बाद मैं आपको बताओं ही कि हम इसे गुटनों के दर्द को कैसे ट्रेट करते हैं क्या वज़ा है यानि क्या कॉज है जिसके वज़े से बहुत जादा ये गुटनों का दर्द आज कल देखा जाता है तो एक important cause वो है obesity यानि मोटापा मोटापा अगर परसन में है तो वो जरूर इस चीज़ से परिशान हो सकता है घुटनों के दर्द से अगर आज नहीं तो आगे चलके इसलिए आपको अपना वेट कंट्रोल में रखिए मतलब आप अपने हाइट और एज के हिसाब से आप अपना वेट कंट्रोल में रखा करिए रखने की कोशिश करिए अगर आपके घर पर कोई इंसान होगा तो आपने देखा होगा तो आपने देखा होगा उसको तकलीफ रहती है और आप जरूरी भी नहीं है अब तो चोटे-चोटे वदब थर्टी तक्रीच होने में ही गुटनों में दर्द शुरू हो जाता है नेक्स आता है कि इंजुरी कोई इंजुरी आपको हुई है कभी चोट लगी है कोई लिगमें टियर हो गया है उस जॉइंट पे जो आपको पता नहीं चला है तो वह बढ़के फिर वह तकलीफ हो सकती है आपको नीग में पेन हो सकता है नेक्स आता है ऑफ-पन जी जोंट यानि पहुत ज्यूजँ बहुत जादा आप नीजुरी का यूश क यूजा कर रहे हैं बहुत जादा बैटना यह बहुत धेर तक ख़ड़ेर रहना यह बहुत जादा दौडना ओवर यूजिट में और आपको नीजुइंट का हो रहा겠어 लिंस बको बहुत मुख्याहें में अchnyl केशा सब्सक्राइब आप मोशन होब आप मुखने व मुख कर आए वहां पह appropriately केशन अत्रण कुन सब्सक्राइब कुछे नहीं भी गखती है तो नी पेन को भी आप लाइटली मत लीजिए उसको भी प्रॉपरली उसको ट्रीट करना चाहिए और नेक्स्ट आते हैं कि इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि होमेपाथी के लिए हम उसे कौन सी दवाय देते हैं इससे यह नी जोइन धीरे-धीरे करके कम होके खातम हो जाता है तो सबसे पहली दवाय में आपको यह बताती हूँ एक तो ब्रायोनिया अलबा- एकरस्टोकस यह दो मेडिसीन जो है इतनी इंपॉर्टन है नहीं जोइन पें के लिए और कोई भी जोइन पें के लिए दी जाती है तो ब्रायोनियाँ अल्बा 200 आपको लेनी है तू ड्रॉप्स दिन में तीन बार सुबा दोफैर शाम डारेक्ट अंबे भी ले सकते हैं अगर आपको तेज लगती ही तो आप थोड़े से पानी में भी डालके दो ड्रॉप ले सकते हैं अर ब्रायोनिय अल्बा आपको कब लेनी है अगर आपको चलने से और जाधा तकलीव बढ़ती है यान Jug आप सुबह उठे तो आप बिल्कुल सही हैं आपने जब काम करना शुरू किया है चलना फिरना तो आपको तकलीफ बढ़ती जा रही है तब आपको ब्रायोनिया लेना है 200 नेक्स्ट मेडिसीन है रस्टॉक्स 200 यह भी टू ड्रॉप्स आपको लेनी है दिन में तीन बार लेकिन यह तर इंडिकेटेड है जब आप सुबह उठे हैं तो आपको बहुत जादा तकलीफ है अपनी जॉइंट में बिल्कुल आपका जॉइंट हिल नहीं पा रहा है बड़ कोई भी जॉइंट पेन या कोई भी तरह के हड़ियों के दर्थ के लिए लेकिन इसका इंपोर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है और नेक्स्ट आती है कि दो मदर टिंचर हम देते हैं कॉंबिनेशन में यानि की अर्टिका यूरेंस मदर टिंचर एंड या मदर टिंचर या मदर टिंचर जो है वह आपको कंबाइन करके 20 ड्रॉप्स लेना है दिन में दो बार सुबा शाम पानी के साथ तो यह दोनों मेडिसीन जो है यह भी बहुत जादा नी जॉइंट के लिए बहुत अच्छी दवाय तो इसको आप जरूर लीजेगा अगर यह दोनों मदर टिंचर कॉंबिनेशन लेना है तो आपको देखेगा कितनी जल्दी 15-20 दिन के अंदर आपको फर्क पता चलने लगेगा और आराम होने लगेगा तो नेक्स्ट आता है एक जल में बताती हूं लोकली अपलाय करने के लिए गुटनों पर बहुत जादा तकल इसका नाम है टोपी-एंपी जल जो है इसको आपको थोड़ा सा लेके लाइटली जेंटल मसाज करना है अपने गुटनों पर या आपको कहीं और भी तकलिफ है तो आप कोई भी जोईंट में आप लगा सकते है तो इससे भी आपको बहुत रिलिफ मिलेगा इसको आपने द देते हैं और बहुत अच्छा इसका रिजल्ट भी है तो अकर इस तरह की तकलिफ आपको है तो आप ज़रूर राय कर सकते है तो आप स्पेसिफिकली कोई डिजर्स आपको है यानि की आप अर्थ्राइटिस आपको हो गया है और बड़ा इंफेक्शन हो गया है गाउट है सेप्टिक आर्थ्राइटिस इस टाइप की चीजे जो है तो वो मेडिसिन डिफर हो जाती है लेकिन बेसिकली अगर आपको गुटनों में दर्द है इस तरह की चीजे जो मैं आपको शुरू में बताये सिंटम्स तो आप यह दवाय ले सकते हैं बहुत ज्यादा सेफ है और बहुत सारे कमेंट्स और बहुत सारे मैसेज़े आ रहे थे दवाओं के बारे में पूछने के लिए तो अच्छी चीज है नेक्स्ट में वीडियो डालूंगी लो बीपी पे यानि कि आजकल लो बीपी के भी बहुत जादा पेशन देखे जा रहे हैं तो इंशाला मेरा ने अलूपी की और अगर शुगर यह दोनों की आपकी दवा चल लेएं तो मैंने हमेशा से हमेशा से कहा कि लोंगी यहांगी बारे मेंप्तो आप बेब मद रहा है। और जब बंद करना भी होगा तो वो डॉक्टर के सुपरवीजन में होना चाहिए डोजस टेपर होके तब बंद किया जाता है एकदम से बंद नहीं करना है क्योंकि यह सब फिर जानलेवा बीमारी का सबब बंद सकती है आगे जाके इसलिए मैंने कई वीडियो में यह स्पेस करने से नहीं कर सकते बिना डॉक्टर के सुपरविजन के तो नेक्स्ट वीडियो मेरा जरू देखिए गया लोग बीपी पे रहेगा इंशाला और आगे भी मुझा आइडियास दीचेगा कि आगे में किस टॉपिक्स पे किन टॉपिक्स पे वीडियो बनाऊ और और कोई च